वल यार, in today's video, मैं आपको बताने वाला हूँ, best dishwashers of India in 2023, but लिस्ट बताने से पहले आपको बता दू कि आखे dishwashers होता क्या है, basically जिस तरह से कपड़े दोने के लिए washing machines आती है, इसी तरीके से बरतन दोने के लिए dishwashers आते हैं, जिन में automatically, बिना हाथ गंदे कि ये बरतन, काफ अगर आपको पता होना, तो dishwashers काफी सारे sizes में आते हैं, एक 8 place setting वाला, 12 place, 13, 14, जो 8 place settings वाले dishwashers होते हैं, उनमें आप एक साथ, एक तरह की art बरतन दो सकते हो, and in total 96 utensils के आसपस एक बार में दूल जाते हैं, like मानलो 8 cup, 8 glasses, 8 fog वगरा, इस टाइप की चीज़े, 8-8 करके, इ 26 utensils दो सकते हो, and 12 place settings वाले होते हैं, उनमें थोड़े जादा दूल जाते हैं, तो अगर आप single family से ब्लाउं करते हो, आपके घर में 3-4 लोग हैं, तो 8 place setting वाला काफी होगा अपने लिए, but 12 place है, या फिर 13 या 14 है, वो आप अपनी आवशकता के हिसापसे, like 12 place वाला 6-7 आपको आपको वाशिंग मशीन की ही तरह किसी एक जगा पर fit करना पड़ता है, और सेम वाशिंग मशीन की तरह इनमें काफी सारे controls होते हैं, अलग-अलग wash programs भी होते हैं, अभी बात आती है budget की, तो देखो, इस वीडियो में आपको हर एक budget के हिसाप से 5 best dishwashers बताऊंगा, जिन में से सबसे सस्ता जो dishwashers है, बीस हजार रुपे में मिल जायागा आपको, और जो सबसे महंगा है वो पच्छा हजार रुपे तक आ जाता है, अब यार, budget के साप से dishwashers में अब अलग-अलग functions, अलग-अलग brands, अलग-अलग build आता है, तो ये सारी चीज़ आप पर dishwashers है, क्योंकि compact size में आता है, तो easily table top हो जाता है, 8 place settings देखने को मिलती है, in total up to 96 utensils को आप एक साथ दो सकते हो, जो इसका अंदर का build है, वो stainless steel में आता है, which is compulsory, हर एक dishwashers जो मैंने select किया है, सभी का build काफी जादा बढ़ी आता है, यहाँ पर आपको in total 6 wash programs देखने को मिल ज जाते है, यहाँ पर आपको एक eco mode देखने को मिल जाता है, जो कि basically come water and come electricity में आपका काम चला देता है, and glasswares जो होते है, like crockeries वगेरा, उनको भी आप इन dishwashers में clean कर सकते हो, बाकि इसमें आपको inbuilt heater भी देखने को मिल जाता है, and water consumption ना इसमें लग बग 8 liter per cycle होता है, so अगर आपका budget 20-25,000 रुपे है, and उस budget में आपको इस dishwasher लेना चाते हो, basically guys में बता दू, यह जो budget है, यह की starting budget है dishwasher के लिए, यह काफी कम price में, काफी अच्छी value देता है आपको, and voltas की तरफ से आता है, तो एक Tata का का काफी powerful product है, 2 साल की warranty, and 5 years की on motor warranty देखने को मिल जाती है, बात कर लेना चाते हो, तो सभी dishwashers की best discounted buying links, description में दे दिए, जाके check out कर लेना, Now guys, here comes the fourth one, which is IFB 12 place setting dishwasher, IFB का यह जो dishwashers है, 12 place settings के साथ आता है, यह भी काफी energy efficient है, and guys, बता दू, IFB भी काफी जादा popular and बड़ा Indian brand है, जो washing machine dishwashers वगेरा बनाता है, and हर एक mattress city में, आपको इसके service centers वगेरा मिल जाते है, यहाँ पर जो water consumption है, वो 9 liter के आसपास है, per cycle, and इसकी जो noise level है, वो 49 dB है, लगबग सारे dishwashers की noise levels आती है, 50 decibels की, अगर आपको मिलती है, तो आप easily उसको ले सकते हो, बट यहाँ पर 49 मिलती है, जो कि काफी ठीक है, जादा आवाज नहीं करे गाई है, यहाँ पर दो wash arms है, इसके अंदर, आपको एक quick wash option मिल जाता है, and half load option भी मिलता है like मानलो आपको कम बरतन दोने, तो half load वाला option आप select कर सकते हो, उसमें आप 12 की जगा 6-6 के हिसाब से बरतनों को दोपा होगी, अब यहाँ पर आपको in total 8 wash programs मिल जाते है, सामने की तरफ एक LED indicator देखने को मिलता है, and voltas वाले से थोड़े ज़ादा functions है, इसमें आपको एक push control भी मिल जाता है, बाकि 2 year warranty on machine, and 8 years की warranty, spare parts के उपर मिलती है, जिसमें इसकी motor आजाती है, ceramic coating आजाती है, and काफी सारी चीज़े, अब इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, जो voltas में है, इसमें voltas की सारी चीज़े, plus 360 degree jet spray, with power steam देखने को मिल जाता है, and built-in heater भी देखने को मिलता है, सार पी light आएगी न, तो machine बिल्कुल उसी जगा से शुरू होगी, जहांस तो उस न छोड़ा था, बाकि तो मेरी तरफ से highly recommended है, अगर आपका budget कम है, and 12 place setting वाला, कोई Indian brand की तरफ से dishwasher लेना चाहते हो, IFB का ये dishwasher चेकाउट कर सकते हो, price की बात करूं, तो 35,000 से लेके, 38,000 तक के आ आपको 13 place setting वाला मिलता है, यहाँ पर फिलाल में बात कर रहा हूँ, stainless steel color की, आप चाहो तो इसमें white color भी ले सकते हो, दो colors आते हैं, same dishwasher में, but prices में, जमीन हास्मान का फरक है, लगबख 5,000 रुपे का फरक आता है, तो अगर आप एक smart buyer हो, then definitely सस्ता ही लोगे, सिफ color के चकर में कोई नहीं देता, 5,000 रुपे, बाकि आपके उपर है, बात करें इसके features की, तो देखो, Samsung के इस वाले dishwasher में, आपको सारी चीज़ें stainless steel की मिलती है, लाकि stainless steel का ही tub है, stainless steel की full body है, यहाँ पर आपको inbuilt heater वगेरा, सब कुछ मिलता है, 70 degree truck के वानी से आप intensive wash कर सकते हो, यहाँ पर control lock मिल जाता है, जो कि basically kids के लिए होता है, सारे manual controls आपको display के साथ मिल जाएंगे, बाकि दो control buttons आपको अलग से मिल जाते है, अब देखो, Samsung काफी बड़ा brand है, तो आप easily इस पर trust कर सकते हो, and यह एक affordable price पर आता है, यहाँ पर stainless steel वाला जो color है, वापको 28,800 रुपीज में देख बाकि 4 तरह के wash programs है, Samsung का यह dishwasher मेरी तरफ से highly recommended है, अगर आप कम budget में एक अच्छी चीज लेना चाते हो, then इस वाले को check out कर सकते हो, now guys, here comes the second one, यह आपको wash brand की तरफ से 13 place setting वाला dishwasher देखने को मिल जाता है, white color के काफी जादा enhancing and तगड़े look में आता है, but budget भी इसका तगड़ा अभी जो 13 place settings है, mainly एक बड़े परिवार के लिए, like 5-6 लोग रहते हो, अगर आप यहाँ पर आपको adjustable cutlery box मिल जाता है, इससे आपकी storage capacity वो थोड़ी सी भड़ जाती है, यहाँ पर आपको steam, inbuilt heater, सारी चीज़े बिलती है, and यहाँ पर एक intensive कड़ाई program भी मिलता है, like कोई oily masala जाला stance है ना, कड़ाई के अंदर, तो फो perfectly clean हो जाते हैं इससे, in total six wash programs मिलते है, उसके अलावा, half load option मिलता है, जो कि सभी में आता है, extra dry option मिल जाता है, and eco silence drive मिलता है, जहाँ पर washing operations है, काफी कम noise में होते है, so आपको disturbance नहीं होगा, बाकि 2 years warranty on product, and 10 years की warranty on inner tube, जो की इसकी motor है, उसके उपर देखने को मिल जाती है, आपको, बात करूं price की, तो ये dishwasher आपको 40,000 रुपीज का देखने को मिलता है, अब देखो या, जैसे पैस है ना, वैसा ही, build and features आपको देखने को मिलता है, पौश भी काफी जाता, तगड़ा, एंड बढ़ा brand है, सारे controls आपको display के साथ में देखने को मिल जाते हैं, सामने की तरह, अब आप इसको चाहो तो washing machine की तरह रख भी सकते हो, और चाहो तो इसको fit भी करवा सकते हो, Now guys, here comes the last and the best one, जो कि आपको LG की तरफ से देखने को मिल जाता है, यार देखो, अगर आपके पास flexible budget है, आप ए ठीक ठाक एंड भड़िया चीज लेना चाहते हो, Then LG की तरफ से 14 play settings वाला ये dishwasher आजाता है, यहाँ पर आपको wifi options भी देखने को मिल जाते है, Like phone से काफी सारी चीज़ा हो जाती है, smart AI इसके अंदर आता है, quad wash का option है, इस वाले dishwasher की steam quality है वो काफी जादा अची है, Like burden और भी जादा hygienic तरीके से दो लेंगे इसमें, यहाँ पर जो अंदर का material है, Fiver plus stainless steel body के साथ देखने को मिलता है आपको, Like body पूरी stainless steel की है, Fiverr की बस like rack के जो handle से उसके उसके उपर coating की हुई है, बाकि इसके जो operations है, 44 db इसकी noise levels हैं जो की बिल्कुल disturbance free है, Easy to use buttons दिये हुए हैं like on off या delay start वगएरा सभी तरह के, In total 14 play settings है तो अगर आपके घर में 6-8 लोग पी है तो आपका काम आसानी से चल जाएगा, एक बड़े परिवार के लिए ठीक है यह अब यहाँ पर जो wash programs है आपको 9 तरह के देखने को मिल जाते हैं जिन में true steam, quad wash, dual wash, white turbo, auto eco gentle and quick wash चैसे options देखने को मिलते हैं, यहाँ पर height adjustment मिल जाता है आपको, foldable tins आते हैं इसके, multi directional rotation and four washing arms मिलते हैं, dual zone wash आती है, वैसे dual zone wash आपको सभी dishwasher से मिलती है, अब यह जो dishwasher है ना मेरी तरफ से highly recommended है, अगर आपका budget इतना जादा नहीं है, then मैं आपको recommend नहीं करता कि आप 20 या 30,000 रुपे के budget से direct 50 के budget पर जाओ, यह सिर्फ उन लोगों के लिए जिसका budget flexible है, तो 2 साल की warranty on product and 10 साल की warranty आपको motor के उपर देखने को मिल जाती है, अगर आपको ज़्यादा प्लेश सेटिंग्स चाहिए and budget कम रखना है, then Samsung का 13 प्लेश सेटिंग वाला काफी ज़्यादा बढ़िया है, around 28,000 रुपीज में आजाता है, अच्छे brand की तरफ से कम budget में आपको dishwasher मिल जाएगा, बात करें, IFB and Bosch की, तो दौनों में ज़्यादा फरक नहीं है, एक दो प्लेश सेटिंग्स का फरक है, एक दो एक्स्रा फीचर साते हैं बोक्स में बस, जो budget है ना दौनों का, काफी जादा है, IFB लगबग 35-36,000 के आसपास आता है, and Bosch आपको 40,000 रुपे के आसपास देख बाकी गईज आज की इस वीडियो में पस इतना ही, मैं मिलता हूँ आप लोगों से जल्दी किसी नई वीडियो में, किसी नए टॉपिक के साथ में,